So good afternoon everyone. तो बची हुई जो FORMULATION है हमारी सिलेबस के अकॉर्डिंग ट्वेंटी, तो आज हम लोग उसको कवर करेंगे। तो उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज, एक डाउट था प्रवाल पंचामृत रस, है ना, तो इसमें करेक्शन कर लेना, इसमें प्रवाल टू पार्ट होता है, बाकी सभी चीजें एक एक पार्ट होती हैं, ठीक है, इसको करेक्शन करा लेना। तो अब स्टार्ट करते हैं, चलिए नंबर ग्यारह से। ग्यारह नंबर की FORMULATION हमारी कौन सी है, तो सिलेबस में आपको मिलेगा लक्ष्मी विलास रसा। इस क्वेश्चन को ध्यान को समझना है, लक्ष्मी विलास रसा। तो अकॉर्डिंग टू डिफरेंट आचार्य दो तीन तरह के लक्ष्मी विलास रस होते हैं, तो सभी को हम लोग डिस्कस करेंगे जल्दी जल्दी। जैसा रसेंद्र सार संग्रह, तो रोग अधिकार क्या माना है उन्होंने, बात व्याधि, ध्यान से देख लेना, बात व्याधि। और भावना द्रव्य उन्होंने क्या माना है, तांबुल, तांबुल या फिर हम लोग बोलते हैं ना पान, तो तांबुल इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लेना। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पर्ण रसेन। श्लोका में शब्द आया वो आया है पर्ण रसेन। इसके अलावा देखो इसका ए पार्ट लिख देते हैं हम लोग ना, यहाँ पर बी लिख देते हैं। एक और आपको मिलता होगा ना, नारदीय लक्ष्मी विलास रस, है ना, और ये किसी नोट्स में मैंने देखा था, रॉन्ग है, वहां पर करेक्शन कर लेना आप। नारदीय लक्ष्मी विलास रस, ये आचार्य हैं रसेंद्र चिंतामणि, ठीक है, किताब का नाम क्या है, रसेंद्र चिंतामणि। और वेरी इंपॉर्टेंट है ज्वर रोग अधिकार, ये करेक्शन कर लेना, मैंने किताबों में देखा था गलत लिखा हुआ है। तो ज्वर रोगाधिकार आंसर है इसका, ज्वर रोगाधिकार, और सेम भावना द्रव्य है, या तो पान या फिर तांबुल, भावना द्रव्य इसमें सेम है, या तो पान या फिर तांबुल। तो ये हो गया लक्ष्मी विलास रस के बारे में। एक और इंपॉर्टेंट आपने देखा होगा ना, महालक्ष्मी विलास रस, महालक्ष्मी विलास रस, देखो ये दो जगह आता है, ये दो जगह आता है, तो हमें क्या करना है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमें आंसर टिक करने हैं, है ना। वैसे पेपर में तो नारदी और लक्ष्मी विलास पूछे जाएंगे, अगर आपकी किस्मत खराब है तो ये भी आपसे पूछ सकते हैं, तो मैं आपको रेफरेंस भी लिख देता हूं। और दो इसके रोग अधिकार हैं, ठीक है। तो पहला रोग अधिकार क्या है, शिरोरोग रोगाधिकार, शिरोरोग रोगाधिकार, और दूसरा क्या है, रसायन रोगाधिकार, ठीक है। और इंपॉर्टेंट क्या है इसका, भावना द्रव्य। तो भावना द्रव्य इसका एक ही है, दोनों में हर जगह आपको एक ही मिलेगा, वो है धतूरा। तो भावना हम लोग किसकी देते हैं, धतूर की। तो ये हो गया लक्ष्मी विलास रस के बारे में। तो लक्ष्मी विलास रस इसका रोगाधिकार क्या है, बात व्याधि, तांबुल या फिर पर्ण रस की भावना। नारदी लक्ष्मी विलास रस पूछा जाए तो रोगाधिकार हो जाएगा ज्वर रोगाधिकार, और भावना द्रव्य भी सेम रहेगा। अगर महालक्ष्मी विलास रस पूछा जाए तो धतूर की भावना, शिरोरोग या फिर रसायन रोगाधिकार। चलिए बारह नंबर की FORMULATION है हमारे सामने, बसंत कुसुमाकर रस।
बसंत कुसुमाकर रस, ठीक है, ये तो आप पढ़े ही होंगे। तो इसमें क्या है कि पहला ऑप्शन, तो फर्स्ट रोगाधिकार अगर पहला दिया है पेपर में तो प्रमेय लगाना है, और कभी कभी पेपर में प्रमेय नहीं देते हैं तो सेकंड आप रसायन लगा सकते हो। सेकंड रसायन याद रखना, पहला प्रमेय ही लगाना है, ठीक है। तो इसके अंदर आठ भावनाएं आती हैं, तो आठ भावनाएं आती है तो भावना से क्वेश्चन बहुत कम आ सकता है। तो अभी मैं लिख देता हूं आपको अगर जैसे याद होना हो तो, जैसे गोदुग्ध हो गया, इक्षु रस, बासा, लाक्षा, कदली, उदिच्य, सतपत्र, मालती और कुसुम्ब, ठीक है। तो आठ भावनाएं आती हैं, तो पुष्प वगैरह भी लिख लेना आप, सतपत्र, मालती, इन सभी की हम लोग भावना देते हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछते हैं, बसंत मालती रस में किसकी भावना है? मालती की भावना है क्या? नहीं है, बसंत कुसुमाकर में है, ठीक है। और बसंत कुसुमाकर में इंपॉर्टेंट जो इंग्रेडिएंट हमें याद रखना है वो है कस्तूरी, कस्तूरी स्टार मार्क कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके के आपसे क्वेश्चन बसंत कुसुमाकर रस से पूछे जा सकते हैं। और बाकी सभी इंग्रेडिएंट के बारे में पूछा जाए तो सभी चीजें लगभग सेम ही रहती हैं। तो जब से हम सम भाग में लेते हैं तो हमें अलग से नहीं पढ़ना है। नंबर तेरह, थर्टीन नंबर की हमारी जो FORMULATION है वो बसंत मालती रसा, बसंत मालती रसा वेरी इंपॉर्टेंट है, है ना। कौन सी किताब में आया है? रस पद्धति में इसका वर्णन आया है। और रोग अधिकार इसका क्या चला जाएगा? ज्वर रोग अधिकार। रोग अधिकार वेरी इंपॉर्टेंट है, ज्वर रोगाधिकार। और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? इसके इंग्रेडिएंट याद रखना। तो एस इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। एस एम डी एम के याद रखना है हमें। कितने कितने पार्ट क्या रहता है? देखो स्वर्ण मुक्ता दर्द, तो दर्द किसका भेद है आपको पता ही होगा ना, मरीच और खरपर। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्या है कि देखो जब हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में देखते हैं ना तो one ratio two ratio three ratio four है ना, लेकिन खरपर आठ पार्ट चला जाता है, ये स्टार मार्क क्वेश्चन हो जाता है। सभी इंक्रीजिंग ऑर्डर में है एक्सेप्ट खरपर, ठीक है। और बसंत मालती रस की भावना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहली भावना इसमें दो भावना देती है। तो पहली भावना हम लोग देते हैं अखिलम। अखिल किसका सिनोनिम्स है? मक्खन, बटर का। याद रखना मक्खन या बटर को हम लोग क्या बोलते हैं? अखिलम। और सेकंड भावना हम लोग देते हैं नींबू रस की या नींबू स्वरस की, ठीक है। तो ये हो गया बसंत मालती रस के बारे में। इसके इंग्रेडिएंट देख लेना, पांच इंग्रेडिएंट होते हैं। ज्वर रोग अधिकार है। भावना पहला हमें आंसर क्या लगाना है? अखिलम। और अखिलम नहीं दिया है तो नींबू स्वरस आप लगा सकते हो, दोनों भी लगा सकते हो। चलेंगे नंबर फोर्टीन की तरफ। नंबर फोर्टीन है हमारा व्रतवात चिंतामणि, ये तो आपने सुना ही होगा। व्रतवात चिंतामणि रस, रोग अधिकार क्या है? बात व्याधि। लेकिन आपसे कभी भी क्वेश्चन रोग अधिकार का नहीं पूछेंगे, क्योंकि उनको पता है आंसर, जो इसके द्रव्य के नाम में ही रोगाधिकार आ जाता है, बात व्याधि इसका रोगाधिकार है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पर, इसके इंग्रेडिएंट बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक भावना द्रव्य, और भावना द्रव्य तो आप तो पढ़ते हुए आ रहे हो कि भावना द्रव्य, घृत कुमारी की भावना, किसकी भावना? घृत कुमारी, एलोवेरा की भावना है। इंग्रेडिएंट की बात कर लेते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, तो देखो प्रवाल मुक्ता स्वर्ण, प्रवाल मुक्ता और स्वर्ण जो सोने की भस्म है, कितने पार्ट होती है? तीन पार्ट, ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। और दो पार्ट कौन से होते हैं? दो द्रव्य, मतलब स्पेसिफिक है। तीन पार्ट कितने हैं? तीन द्रव्य। दो पार्ट कितने हैं? दो द्रव्य। कौन कौन से दो द्रव्य होते हैं? तो रौप्य और अभ्रक, रौप्य और अभ्रक। अब आता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पांच भाग इसमें होता है लोह, और सात भाग कौन सा होता है? रस सिंदूर। रस सिंदूर का दूसरा सिनोनिम्स क्या है? रस भस्मम, ठीक है। तो इसके इंग्रेडिएंट के बारे में देख लेना। तीन पार्ट होते हैं, तीन द्रव्य, प्रबाल मुक्ता स्वर्ण, ठीक है। तो इसको याद करने का तरीका क्या है? पीसीएम या पीएमएस याद कर लेना, प्रबाल मुक्ता स्वर्ण, या फिर पीएसएम, पीएसएम याद कर लेना, प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन। और रौप्य अभ्रक, तो दो द्रव्य होते हैं, दो पार्ट, लोह और रस सिंदूर, स्टार मार्क कर लेना। घृत कुमारी की भावना हम लोग इसमें देते हैं। नंबर पंद्रह की तरफ चलेंगे। नंबर पंद्रह शंखवटी। शंखवटी दो तीन तरह की शंखवटी आती है, जैसे शंखवटी, महाशंखवटी, उसके भी तीन तीन टाइप्स है। लेकिन हमको क्या समझना है? इंपॉर्टेंट चीज। तो अजीर्ण या फिर अग्निमांद्य रोगाधिकार, अजीर्ण या फिर अग्निमांद्य इसका रोगाधिकार है, ठीक है। और क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं? तो शंखवटी में क्या होता है? त्रिकटु और पांच लवण होते हैं, त्रिकटु और पांच लवण। उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है क्वेश्चन, उससे भी ज्यादा पांच स्टार क्वेश्चन जो पूछा जाता है इसके अंदर क्या होता है? वत्सनाभ। वत्सनाभ इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लेना, इंपॉर्टेंट। इंपॉर्टेंट रोगाधिकार नंबर टू, इंपॉर्टेंट नंबर तीन क्वेश्चन इसका क्या है? भावना द्रव्य, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भावना द्रव्य, ठीक है। नींबू स्वरस की भावना, ठीक है। तो आपने उसका ट्रिक भी समझा होगा ना, ट्रिक क्या था इसको? शंख के बेटे को अजीर्ण है, नींबू की भावना देनी है। अब देखो शंखवटी एक शंकर बटी और आती है, शंकर बटी सिलेबस में नहीं है लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। शंकर बटी इंपॉर्टेंट है, इसका हृदय रोग अधिकार है, हृदय रोग अधिकार शंकर बटी, ठीक है। और इसके भावना द्रव्य बहुत से हैं, लेकिन आपको एक इंपॉर्टेंट याद रखना, अर्जुन की भावना। अर्जुन मतलब हृदय रोग में हम लोग प्रयोग करते हैं, लेकिन अर्जुन एक एक्सेप्शन है। चरक के महाकषाय में आपको क्वेश्चन पता ही होगा कि अर्जुन हृदय महाकषाय में नहीं आता है, और 2020 के पेपर में था वो, ठीक है। तो ये हो गया शंकरवटी। और एक एक्स्ट्रा पॉइंट बता देता हूं आपको। तो हम लोग पिछली क्लासेस में प्रताप लंकेश्वर रस के बारे में पढ़े थे, है ना। प्रताप लंकेश्वर रस पढ़े थे।
ठीक है, तो इसके बारे में एक चीज लिख लेना, रसरत्न समुच्चय के अनुसार हम लोग भावना द्रव्य में पंचपित्त का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? बहुत सी भावनाएं हैं, पंचपित्त इंपॉर्टेंट है। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कौन कौन सी चीजें मिलकर पंचपित्त बनाती हैं, तो मत्स्य, गव मतलब गाय है ना, अश्व, हरिण और मयूर, ये पांचों चीजें मिलकर पंचपित्त बनाती हैं। क्वेश्चन आ सकता है कि which of the following is not a part of पंचपित्तम, तो ये एक्स्ट्रा पॉइंट है, इसको एक्स्ट्रा लिख लेना। चलिए आगे चलेंगे, नंबर सत्रह, श्वास कोठार रस, सिलेबस के अकॉर्डिंग है आपका श्वास कोठार रस। तो श्वास कोठार रस मतलब रोगाधिकार क्या चला जाएगा, श्वास रोगाधिकार है, ये कॉमन सेंस है, आपको पता चली जाएगा। इंपॉर्टेंट क्या है, ध्यान से देख लेना क्वेश्चन है ना। इसके अंदर क्या होते हैं, वत्सनाभ और मनसिला। इसके अंदर क्या मिलेगा आपको, वत्सनाभ और मनसिला। ठीक है, और देखो क्वेश्चंस क्या आ सकते हैं आपके सामने। तो अनुपान देख लेना, अनुपान क्या है, आद्रक या फिर ताम्बुल। तो ऑप्शंस में देख के टिक करना है ना, पहला अदरक जाएगा, दूसरा तांबुल जाएगा, ये अनुपान के बारे में है। तो ये हो गया श्वास कोठार रस के बारे में। आगे चलेंगे नंबर अट्ठारह हमारे सामने हिंगुलेश्वर रस, हिंगुलेश्वर रसा। और आपको अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक बटन जरूर दबा दीजिए। और हमारा चैनल है AIAPGETMADEEASY के नाम से, टेलीग्राम पर उसको ज्वाइन कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए आप लोग, जिससे कहीं भी कोई भी अपडेट रहेगी आपको सबसे पहले मिल जाएगी। हिंगुलेश्वर रस के बारे में देख लेते हैं। रोगाधिकार इसका क्या है, ज्वर, वेरी इंपॉर्टेंट है। उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर तीन ही इंग्रेडिएंट होते हैं। नाम इसका हिंगुलेश्वर रस है, लेकिन बहुत छोटे इंग्रेडिएंट है इसके अंदर। तो ज्वर रोगाधिकार और आचार्य कौन है, रसेंद्र चिंतामणि। और भी आचार्यों ने इसको एक्सप्लेन किया है, लेकिन मैं आपको रसेंद्र चिंतामणि एक किताब का नाम लिख देता हूं जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। तीन इंग्रेडिएंट कौन कौन से होते हैं, पिप्पली हिंगुल वत्सनाभ, पिप्पली हिंगुल वत्सनाभ, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लेना, पिप्पली हिंगुल वत्सनाभ। ठीक है, क्वेश्चन देखेंगे क्या क्या पूछ सकते हैं। तो भावना द्रव्य, भावना क्या है, नींबू स्वरस की भावना है, नींबू स्वरस की भावना है। ठीक है, और ज्वर कौन सा है, अगर आपसे स्पेसिफिक ज्वर पूछा जाए तो आंसर क्या आ जाएगा, वातज ज्वर। अनुपान क्या है हिंगुलेश्वर रस का, तो हमें आंसर लगाना है मधु अनुपान होता है। ठीक है, नंबर उन्नीस की तरफ चलेंगे, हेमगर्भ पोटली, हेमगर्भ पोटली, स्टार मार्क क्वेश्चंस, हेमगर्भ पोटली, इसके चार इंग्रेडिएंट होते हैं, है ना। रसेंद्र सार संग्रह जी ने इसको राजक्षमा के अंदर आपको एक्सप्लेन किया है, रसेंद्र सार संग्रह।
राजक्षमा रोग अधिकार। तो याद करने का तरीका क्या है, देखो आप बैंक में जाते हैं ना तो आरटीजीएस करते हो नहीं, आरटीजीएस नेफ्ट। तो याद करने का तरीका क्या है, आरटीजीएस ट्रिक याद कर लेना। तो रस भस्म ताम्र गंधक स्वर्ण, रस भस्म ताम्र गंधक और स्वर्ण, स्वर्ण मतलब सोने की भस्म, ठीक है, आरटीजीएस। और रेशियो कितना रहेगा, three ratio one ratio one ratio one. RTGS trick याद कर लेना, हेम गर्भ पोटली आपको याद हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है वो भावना द्रव्य से रिलेटेड। तो भावना क्या है, चित्रक मूल की क्वाथ की भावना, याद रखना स्टार मार्क क्वेश्चन है ये, चित्रक मूल क्वाथ की भावना। और हेम गर्भ पोटली बनाते समय हम लोग कौन सा पुट देते हैं, तो कौन सा पुट देते हैं हम लोग, गजपुटम। वेरी इंपॉर्टेंट है, गजपुट का प्रयोग हम लोग करते हैं। ये तो हो गया हेमगर्भ पोटली के निर्माण के समय, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे, नेक्स्ट नंबर बीस, हृदय आवरण रसा। हृदय आवरण रसा, तो इसके बारे में आपको पता ही होगा, देखते ही पता चल जाता है कहाँ यूज करेंगे हम लोग, हृदय रोग अधिकार, है ना, हृदय रोग रोगाधिकार। इंपॉर्टेंट इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है हमेशा भावना द्रव्य से। तो दो भावनाएं हम लोग देते हैं, पहली भावना है त्रिफला की और दूसरी भावना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है काकमाची। याद नहीं रहता है काकमाची, काकमाची की भावना है। और इसके अंदर तीन ही इंग्रेडिएंट होते हैं, पीटीजी बोलते हैं हम लोग इसको। तो पारद ताम्र गंधक, है ना, पीटीजी याद कर लेना, पारद ताम्र गंधक, तीन ही इंग्रेडिएंट होते हैं। और तीन ही इंग्रेडिएंट कहाँ पर थे, हिंगुलेश्वर रसा, वहां पर क्या था, पिप्पली हिंगुल वत्सनाभ, उसके अंदर गंधक नहीं था। तो पारद गंध, पारद ताम्र और गंधक का प्रयोग करेंगे। तो ये हो गया आपका हृदय आवरण रसा, ठीक है। तो आगे की जो प्रिपरेशन है नंबर 21, स्वर्णभंग। तो स्वर्णभंग से क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्वर्णभंग में स्वर्ण का रेशियो कितना है, तो स्वर्ण कितनी है, जीरो परसेंट। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। ये कौन सा रसायन है, कूपी पक्को रसायन है, ठीक है, कूपी पक्को रसायन है। तो कूपी का प्रयोग हम लोग कौन से यंत्र के साथ करते हैं, बालुका यंत्र में हम लोग इसको निर्माण करते समय प्रयोग करते हैं, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्या है इसका रोगाधिकार, तो प्रमेह रोगाधिकार में इसका वर्णन आया, स्टार मार्क क्वेश्चन कर लेना। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है इसकी फलश्रुति, तो फलश्रुति की लास्ट लाइन देख लेना, जैसे बलम बल्यम मेह हरम, बल्यम मेह हरम कांति मेदा वीर्य, कांति मेदा वीर्य अग्निवर्धनम, अग्निवर्धनम। तो इसकी फलश्रुति है बल्यम मेहरम कांति मेदा वीर्य अग्नि बल वर्धनम। ये स्वर्णभंग का फलश्रुति के बारे में है। नेक्स्ट नंबर 22, मकर ध्वज के बारे में देख लेते हैं। मकर ध्वजम, तो देखो मकर ध्वज का रोगाधिकार क्या है? ज्वर रोगाधिकार, ठीक है। तो ज्वर रोगाधिकार हमें सेकंड आंसर लगाना है, याद रखना। तो पहला आंसर क्या जाएगा? बाजीकरण, वेरी इंपॉर्टेंट है, दो तीन जगह आता है। हमारा answer according to question change हो जाएगा। अगर ऑप्शंस में उन्होंने जब बाजीकरण दे रखा है तो हमें पहला बाजीकरण ही लगाना है, ठीक है। पहला आंसर ध्यान से देख लेना, स्टार मार्क क्वेश्चन है। और देखो भावना द्रव्य की बात कर लेते हैं। अगर आप बाजीकरण रोगाधिकार लगा रहे हो तो इसकी दो भावनाएं होती हैं। एक तो रक्त रक्त कर्पास पुष्प की भावना, रक्त कर्पास पुष्प की भावना, और दूसरी घृत कुमारी की भावना, ठीक है। अगर केवल ज्वर है तो उसके अंदर एक ही भावना होती है, कौन सी? घृत कुमारी की। तो इसका मतलब क्या है? घृत कुमारी दोनों में कॉमन है। रक्त कर्पास पुष्प की भावना देनी है, घृत कुमारी की भावना देनी है मकर ध्वज के बारे में। चलिए आगे चलते हैं, नंबर तेईस सिलेबस में आपके अकॉर्डिंग है बात विध्वंसन रसा, बात विध्वंसन रसा, ठीक है। तो जब इसका नाम ही बात विध्वंसन है तो रोगाधिकार क्या हो जाएगा? बात व्याधि। रोगाधिकार क्या है? बात व्याधि। लेकिन इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ से क्या पूछी जा सकती हैं? भावना द्रव्य। तो भावना द्रव्य इसमें दो होते हैं, एक होता है एरंड तेल और दूसरा है नींबू स्वरस। तो पहली भावना एरंड तेल की है, दूसरी भावना नींबू स्वरस की है, ठीक है। और ये बात विध्वंस रस को हम लोग क्या करते हैं? गोलिका बनाकर बालों का यंत्र में डालते हैं, है ना। तो गोलिका का जब निर्माण करते हैं, गोलाक हम लोग बनाते हैं, उसमें एक क्वेश्चन पूछते हैं। तो गोला बनाते समय उसके ऊपर आधा अंगुल तिल कल्क का लेप करना चाहिए। कितना अंगुल? आधा अंगुल, याद रखना, तिल कल्क का लेप करना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग पाक कराते हैं बालू का यंत्र में, बालू का यंत्र में पाक कराते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कितने प्रहर करना है। तो बारह प्रहर स्पेसिफिक दिया गया, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, बारह प्रहर पाक करना है, ठीक है। और बात विध्वंस रस में मेन इंग्रेडिएंट क्या है? तो मेन क्या है इसके अंदर? हरताल सिक्स पार्ट, याद रखना, हरताल क्या है? सिक्स भाग, ठीक है। और बात विध्वंस रस किसने बताया है? तो नंदीनाथ ने बताया है। श्लोका में आता है कथितो नंदीनाथम, कथितो नंदीनाथम, ठीक है। तो ये हो गया बात विध्वंस रस के बारे में। नंबर चौबीस हमारे सामने आता है कामदुग रसा, है ना, कामदुग रसा, कामदुग्ध या फिर कामदुग रसा हम लोग बोलते हैं इसको, कामदुग, ठीक है। तो इसको आगे जाने से पहले तो आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक बटन जरूर दबा दीजिए और शेयर कर दीजिए आप अपने फ्रेंड्स के साथ में। और अगर आपको पीडीएफ अगर इसका चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं सर के nine three three six two three seven two nine.
काम दुग्ध रस के बारे में देखते हैं। तो इसका रोगाधिकार आम्ल पित्त या फिर पित्तज विकार, आम्ल पित्त या फिर पित्तज विकार रोगाधिकार माना जाता है। इसको स्टार मार्क कर लेना, ठीक है। इसके इंग्रेडिएंट क्या होते हैं जो हम लोग यूज करते हैं, कौन से वाले पूछे जाते हैं, सुधा वर्ग के द्रव्य होते हैं, लेकिन उनमें से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्या है देखेंगे हम लोग, है ना। इसके अंदर क्या है, मुक्ता, प्रबाल, शंख, सुक्ति, बराटिका, ये सभी मिलेंगे, लेकिन हमको इंपॉर्टेंट फोकस किसके ऊपर करना है, हमें इंपॉर्टेंट स्टार मार्क करना है वो है शुद्ध गैरिक और गुडुची। ये हमेशा याद रखनी है हमें, शुद्ध गैरिक और गुडुची, क्योंकि बाकी हमें याद रहते हैं सुधा वर्ग के द्रव्य होते हैं वो हमें याद रहते हैं, लेकिन गैरिक और गुडुची दोनों अलग हैं, तो हमारा क्वेश्चन फंस सकता है, ठीक है। और अगर भावना द्रव्य आपको नहीं पता है, कुछ आचार्य ने भावना द्रव्य बताया है, कुछ ने नहीं बताया है ना, तो ये ऑप्शनल है। अगर ऑप्शन में उन्होंने पूछा है तो आप आम्लकी स्वरस टिक कर देना। अगर क्वेश्चन आ जाता है और भावना द्रव्य पूछा है तो आपको एक ही ट्रक टिक करना है, आम्लकी स्वरस। चलिए आगे चलेंगे, 25 नंबर है ना, ट्वेंटी फिफ्थ, ठीक है। लघु सूत शेखर रस, तो बहुत से स्टूडेंट का इसमें डाउट था, लघु सूत शेखर रस में बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूजन करते हैं, डाउट करते हैं ना। लघु सूत शेखर रस, शेखर रस ऐसा गलत लिख दिया है, चलो इसको ठीक कर लेना बाद में, ठीक है। शेखर ऐसे आएगा, शेखर, है ना। तो ये कौन से आचार्य ने बताया है आपको, देखो इंपॉर्टेंट है, रसतंत्र सार, रसतंत्र सार सिद्ध योग संग्रह है। और वेरी इंपॉर्टेंट क्या है इसका रोगाधिकार, आम्ल पित्त या फिर पित्त रोग, रोगाधिकार लघु सूत शेखर रस, ठीक है। तो अब इनकी इंपॉर्टेंट हम लोग देख लेते हैं प्रिपरेशन के बारे में, क्या क्या प्रिपरेशन कैसे हम लोग करते हैं। तो लघु सूत शेखर रस, अगर क्वेश्चंस में अगर कोई ऑप्शन ना हो तो शुद्ध गैरिक टू पार्ट और शुंठी वन पार्ट, वेरी इंपॉर्टेंट है। शुंठी कितना है, वन। और भावना द्रव्य कौन सा माना जाता है, पान स्वरस। भावना क्या है, पान स्वरस। तो ये तो हो गया लघु सूत शेखर के बारे में ना, ए पार्ट लिख देता हूं यहाँ पर। इसका बी पार्ट हम लोग इसके बड़े भाई को बोलते हैं सूत शेखर रस, ठीक है। सूत शेखर रस इसका बड़ा भाई है और ये बहुत से आचार्य ने इसको बताया है। तो मैं आपको दो आचार्यों का वर्णन कर देता हूं, बाकी चीजें हम लोग योग रत्नाकर के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। तो रस चिंतामणि में इसको वर्णन किया गया है। सबसे पहले सूत शेखर रस को रस चिंतामणि में एक्सप्लेन किया गया है। तो उन्होंने इसको बात श्लेष्मज ज्वर में बताया है, ठीक है। हमको ये आंसर नहीं लगाना है, फिर से बता देता हूं मैं, सेकंड ऑप्शन होना चाहिए हमारा। पहला ऑप्शन हमारा क्या है, योग रत्नाकर जी ने इसको कहाँ बताया है, आम्ल पित्त की चिकित्सा में। ये हमारा पहला आंसर होना चाहिए, क्योंकि जो आयुर्वेदिक फॉर्मुलरी ऑफ इंडिया है उन्होंने योग रत्नाकर जी का ही रेफरेंस लिया है बनाते समय सूत शेखर रस को, ठीक है।
और क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इसमें? भावना द्रव्य क्या है, भृंगराज की भावना है, अनुपान क्या है, मधुसर्पी। अनुपान क्या है इसमें, मधुसर्पी। ठीक है, तो सूत शेखर रस दो तरीके के होते हैं, एक तो सूत शेखर, एक लघु सूत शेखर। अगर सूत शेखर पूछा जाए तो इसका जो रोगाधिकार है दोनों का लगभग सेम ही आम्लपित्त, बस अंतर क्या है यहाँ पर, भावना द्रव्य, एक में पान आता है और दूसरे में भृंगराज की भावना होती है। चलिए आगे चलेंगे नंबर 26 की तरफ। नंबर 26 आपके सिलेबस में नवायस लोहा। नवायस लोह का वर्णन आचार्य चरक ने पांडु की चिकित्सा में किया है, आप पढ़े ही होंगे, है ना। इसके अंदर क्या क्या रहते हैं इंग्रेडिएंट, तो त्रिकटु, त्रिफला, त्रिमदा। त्रिकटु, त्रिफला और त्रिमदा। तो त्रिकटु त्रिफला आपको पता ही होंगे। त्रिमद में बता देता हूं आपको, बिडंग मुस्ता चित्रक, ये मिलके क्या बनाते हैं, त्रिमदा, बिडंग मुस्ता चित्रक, त्रिकटु पता ही होगा आपको, ठीक है। और चौथा इंग्रेडिएंट क्या है इसमें, लोह भस्मम। तो टोटल कितने इंग्रेडिएंट हो गए, तीन प्लस तीन, देख लेना ध्यान से ना, तीन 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 और एक नौ। तो राइट आंसर कितना जाएगा, दस इंग्रेडिएंट होते हैं। इसमें से क्वेश्चंस क्या पूछे जाते हैं, अनुपान से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो मधु सर्पी अनुपान बहुत बार पेपर में आ चुका है, ठीक है। और एक और क्वेश्चंस में एक्सपेक्टेड कर रहा हूं इंडिकेशंस। तो नवायस लोहा हम लोग पांच व्याधि में यूज करते हैं, तो अब तक पेपर में केवल आपसे पांडु पूछा गया है, तो पांडु के अलावा और क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन इस तरीके का आएगा, which of the following is not an indication of नवायस लोहा। तो और क्या क्या हो सकते हैं, पांडु हृदय रोग, अर्श कुष्ठ और कामला, अर्श कुष्ठ और कामला, ये पांच इसके इंडिकेशन हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नंबर 27 की तरफ। उससे पहले जो भी लोग अभी ज्वाइन हुए हैं हमारे चैनल की तरफ, लाइक बटन दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, और AIAPGETMADEEASY-- नाम से टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन हो जाइए, रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहेंगी। 27 आपके सामने आएगा सप्तामृत लोह। तो सप्तामृत लोह का कुछ लोग क्या करते हैं, तिमिर रोगाधिकार लगा देते हैं, तिमिर नहीं लगाना है। वैसे रत्नावली के अनुसार शूल रोगाधिकार है, ठीक है। तो व्याधि तिमिर में यूज करते हैं, लेकिन रोगाधिकार क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको लगाना है शूल ही। तो सप्तामृत लोह के सात इंग्रेडिएंट हमें बनाने हैं, कैसे बनाएंगे चलो बना लेते हैं। यष्टि मधु, यष्टि मधु एक हो गया, त्रिफला तीन हो गए है ना, तो एक हो गया लोहा। तो अब दो इंग्रेडिएंट कौन से लाएंगे हम लोग, ये तो एक हो गया, ये दो हो गए, तीन हो गए और एक ये। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना, मधु सर्पी को भी इंग्रेडिएंट में ऐड मानते हैं हम लोग, याद रखना है ना। तो टोटल सात इंग्रेडिएंट होते हैं सप्तामृत लोह के। तो हम लोग कहाँ का प्रयोग करते हैं इसको, तिमिरा, आम्ल पित्त। पहला आंसर सूल जाता है हमेशा।
ठीक है। और एक और प्रिपरेशन आपको मिलेगी सप्तामृत रसा। सप्तामृत रसा अगर आपसे पूछा जाए तो रोग अधिकार सूल लगाने मत जाना है ना, सप्तामृत रसा। उसका प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं? मुख रोग में। स्टार मार्क क्वेश्चन है, सप्तामृत रस का प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं? मुख रोग में। और किसने बताया है? क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो क्या आंसर लगाओगे आप लोग? कौन सा आंसर लगाओगे? सप्तामृत रस का प्रयोग कौन बताया है? तो और भी आचार्य आपको मिलेंगे, रसेंद्र सार संग्रह हो गए, इसके अलावा रस रत्न योग रत्नाकर जी का भी है। 28 नंबर की तरफ चलेंगे तो लास्ट के सिलेबस में तीन परपटी हैं आपके। एक तो ताम्र परपटी, ताम्र परपटी के दो रोगाधिकार होते हैं। रस रत्न समुच्चय के अनुसार हम लोग कुष्ठ में यूज करते हैं और वही योग रत्नाकर जी के अनुसार हम लोग कास में प्रयोग करते हैं। 29 नंबर की तरफ आ जाते हैं, पंचामृत परपटी आपने सुना ही होगा, और गृहिणी रोगाधिकार है इसका, वेरी इंपॉर्टेंट, गृहिणी रोगाधिकार। और इसको याद करने का तरीका मैंने बताया था, गंदी प्लेट याद करना। ट्रिक क्या है? गंदी प्लेट, जी प्लेट, गंदी प्लेट, ठीक है। गंदी प्लेट मतलब आठ रेशियो चार रेशियो दो रेशियो वन का आधा कर देंगे हाफ, ठीक है। तो एट का आधा क्या होता है? फोर, फोर का आधा टू, टू का हाफ वन, वन का हाफ वन बाई टू। तो जी प्लेट को डिकोड करेंगे हम लोग, गंदी प्लेट गंधक, पारद, लोह, अब्रक, उसके बाद आते हैं ताम्र। तो ये हो गई टोटल ट्वेंटी नाइन फॉर्मुलेशंस। अंतिम फॉर्मुलेशन है आपकी श्वेत परपटी। श्वेत परपटी सिद्ध योग संग्रह की फेवरेट प्रिपरेशन मानते हैं, क्योंकि इसके अंदर पारद गंधक नहीं होते हैं, इसके अंदर पारद गंधक नहीं होते हैं। और रोगाधिकार मूत्रकृच्छ या फिर मूत्र, मूत्र रोग में हम लोग इसको लगा सकते हैं। इसका हम लोग प्रिपरेशन देख लेते हैं। तो सूर्य क्षार एक पार्ट, स्फटिका कितना पार्ट है, तो राइट आंसर क्या जाएगा? One by eight part. नवसादर कितना पार्ट है, तो राइट आंसर कितना जाएगा? One by sixteen part. तो टोटल तीन इंग्रेडिएंट होते हैं श्वेत पर्पटी के मेन तीन इंग्रेडिएंट। सूर्य क्षार वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और सूर्य क्षार का कभी-कभी आपसे केमिकल फॉर्मूला भी पूछ लेते हैं। पता है क्या केमिकल फॉर्मूला कौन सा होता है सूर्य क्षार का? केमिकल फॉर्मूला कितना होगा सूर्य क्षार का, है ना, उस हिसाब से आप आंसर भी लगा सकते हो, है ना। और कभी-कभी क्वेश्चन घुमा के आता है, देखो घुमा के कैसे आता है, देखो सूर्य क्षार कितना पार्ट होगा, सिक्सटीन पार्ट, स्फटिका कितना होगा, दो पार्ट, ठीक है। उल्टा घुमा के क्वेश्चन भी आ सकता है, वन बाई की जगह वो लोग क्या दे सकते हैं, पूरा कन्वर्ट कर देंगे, तो, तो कभी भी आंसर गलत मत कर देना, है ना। नवसादर एक पार्ट।
ठीक है, तो one ratio one by eight और वन बाई सिक्सटीन, अगर ये कन्वर्ट करेंगे तो सिक्सटीन इधर आ जाएगा, इसको डिवाइड करेंगे टू इधर आ जाएगा, इसको डिवाइड करेंगे तो वन इधर आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके के आपके सामने क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इसी के साथ लगभग इंपॉर्टेंट जो FORMULATION हो सकती थी हमने पूरा कवर करने का कोशिश किया है, और कुछ भी इंपॉर्टेंट चीजें हमें लगेंगी AIAPGET से रिलेटेड हम लोग इसको रेगुलर अपडेट करते रहेंगे AIAPGETMADEEASY चैनल के माध्यम से। सो, जो लोग भी ज्वाइन होना चाहते हैं, जो भी 2023 के स्टूडेंट हैं जो एग्जाम लिखेंगे अगली साल, वो कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप नंबर nine three three six two three seven nine two nine पे। Thank you everyone for joining us.